आइए आज उन किसानों से मिलवाता हूँ, जो अपनी कड़ी महनत से आपके घर तक मका सारा चीज पैदा करके पहुँचाते हैं और क्या-क्या इसमें मिहनत करना पड़ता है, क्या-क्या सामागरी लगाना पड़ता है, कितना रासी लगाना पड़ता है, ये सब के संबंद में आईए जानकारी लेते हैं इनकिसामों से. देखे कड़ी मेनने से मका का बाली तोड़ तोड़ करके ला रहे हैं बोरा में पैक कर रहे हैं बया पारी के पास पहुंचाएंगे तब इन्हें राशी प्रप्त होगा तो आए मिलते हैं हाँ तो आप बतलाइए यह कब इसको बुवाइक यह थे मका को बैसाख में उसके बाद बैसाख में जब बुवाइक यह तो उसके बाद कितना पट्वन करना पड़ा पट्वन कहना है तीन महें लगा तार पट्वन करना पड़ा उसमें बीज तो कैसा सस्ता मिला था कि क्या कैसा रेट में एक सोनेब्य रुपे केजी अच्छा ठीक उसके बाद आपने जब बीज लगाया लगाने के बाद पट्वन करके जब कम्प्लीट किया तो खाद भी डालना पड़ा होग तो खाद क्या रेट में मिला था 25 रुपी मालूम हुआ कि ब्लॉक से आप लोगों को भी दिया गया था फिरी में तो फिरी में यह सब चर्चा था यहीं खाले मिला नहीं एक बार भी खाद नहीं मिला तो फिर आज तोड़ करके जो ले जा रहा है मक्का यहां से तो फिर य अगे कहां जाएगा जाएगा वह वृपारी पास आप पास तो यह वैपारी किस रेट में आप से रहा है फांच रुपे पांच रुपे केजी 5 पे चेजी लेकर जा रहा है ठीक है अब अपना नाम और पता बताईए कदमाडी धन्यबाद हाँ आप देख सकते हैं यह महिलाएं भी बहुत बड़ा सहजोगी हैं इस कार्च में तो हाँ आप बताइए आप इसमें बराबरी लोग सहजोग क्या करते हैं आप लोग क्या करते हैं जैसे मका में